दो बहुओं वाली सास सरस्वती की दो बेटे हैं बड़े बेटे राम की शादी रज्जों से हुई है और छोटे बेटे शाम के लिए लड़की देखने का सिलसिला जारी है एक दिन रज्जों की मा का फोन आता है और उसकी सास फोन उठाती है हेलो कान बोल रहा है दूसरी तरफ फोन पर रज्जों की मा लीलावती बोलती है हेलो समधन जी मैं लीलावती बोल रही हूँ रज्जों की मा अरे नमस्कार समधन जी कैसी हो बहुत दिनों के बाद याद की आज यहाँ पर तो सब कुछ छीक है, बस मेरी तब्यत थोड़ी खराब है, अगर बुरा न मानू तो एक बात बोलू अर कैसी बात करती है आपने सम्धन जी, आपकी बात का बुरा क्यों मानना, बोले बोले मेरी कुछ दिन से तब्यत चीक नहीं है, और यहाँ पर मेरी देखभाल करने वाला कोई नहीं, क्या आप रज्जो को कुछ दिन के लिए मेरे पास भेज सकती है चीक है, हम रविवार को रज्जो को छोड़ जाएंगे इतना कहकर सरस्वती फोन काड़ दीती है, और अपनी बहु को आवाज लगाती है रज्जो, ओ रज्जो, जल्दे यहाँ आना तो क्या हुआ माजी, कुछ चाहिए था क्या? हारे नई, कुछ नहीं चाहिए, अभी तुम्हारी मा का फोन आया था, उनकी कुछ दिन से तब्यत खराब है वो तुम्हें बुला रही ही है, राम को फोन करके कह दे, कल की दो ट्रेन की टिकट करा देगा मैं भी जाओंगी तुम्हारे साथ इतना सुनते ही रज्जु राम को फोन करके सारी बात बताती है और दो टिकट के लिए बोल देती है शाम को खाने के टेबल पर सब रज्जु के जाने की बात करते हैं तब रज्जु का देवर शाम कहता है भावी आज बहुत खुश लग रही हो माई के जाने की इतनी खुशी है खुश क्यों न हूँ देवर जी कितने दिन बीट गए अपनी माँ से मिले और इस बार तो मैं महीना दो महीना रह करी आओंगी जब आपका मान करे तब ही आना अच्छा एक बात तो पताओ वहाँ से क्या लाओगी मेरे लिए देवर जी कहो तो देवरानी ले आओ वैसे भी सभी घरवाले चाहते हैं कि आपकी जल्दी से शादी हो जाए श्याम शर्मा जाता है और चुप हो जाता है इतने में राम कहता है रज्जो तुमने जाने की सारी तैयारी तो कर लिये ना कपड़े तो रख लिये ना थोड़े गरम कपड़े भी रख ले ना वहाँ ठंड होगी और जल्दी आने की कोशिश करना ठीक है मैं जल्दी आने की कोशिश करूँगी बस अगली सुबह दोनों जाने की तैयारी करने लगी राम उन्हें स्टेशन छोड़कर गर वापस आता है कुछ घंटों बाद रज्जो और सरस्वती गाउं पहुच जाते हैं रज्जो अपनी मा को देखकर बहुत खुश होती है मा आप अपना बलकुल भी ध्यान नहीं रखती कितनी कमजोर हो गई आप अगले दिन सरस्वती अपने घर वापस जाने लगती है तो लीलावती से कहती है बहन जी ध्यान रखना आप अपना आपकी तब्यद ठीक हो जाए तो आप भी रज्जो के साथ आ जाना रज्जो के बिना तो घर सुना सुना लगेगा अब सरस्वती अपने घर आ गई और घर की सारे जिम्मेदारी भी उस पर आ गई एक दिन वो कपड़े धोकर छट पर सुखाने जाती है बाल्टी में से टपकता पानी सीड़ियों को गिला कर दीता है और नीचे उतरते समय रज्जो की सास यानि कि सरस्वती देवी का पैर फिसल जाता है और वो गिर जाती है अरे मेरी माँ पर गई मेरा पैर तो गया लेकिन घर में कोई नहीं था सरस्वती जैसे तैसे अपने आपको संभालती जाकर कुर्सी पर बैठती है वो अपनी बहु के बारे में सोचती है अगर रज्जो होती तो मुझे संभाल लेती और घर भी संभाल लेती अब घर के काम कौन करेगा? मैं डॉक्टर के पास कैसे जाओं? बहुत दर्द हो रहा है जब राम और शाम घर आते हैं तो अपनी मा की ऐसी हालत दे कर वो जल्दी से डॉक्टर को बलाते है डॉक्टर सरस्वती के पैर पर पट्टी बानता है और उसे आराम करने की सलहा देता है राम कहता है मा आप बस आराम करो मैं रज्जो को खबर कर देता हूँ वो कल ही यहां आ जाएगी अरे रहने देना बेटा उसकी मा की तब्या ठीक नहीं है कुछ दिन में वो खुदी आ जाएगी उसे परेशान मत कर मा आब हमें श्याम की भी शादी कर देनी चाहिए कभी घर में कोई ऐसी परेशानी आती है तो कोई तो होगा घर संभालने वाला आप और रज्जो की घर के कामकाज में मदद भी हो जाएगी कुछ समय बाद श्याम की शादी सीमा सी हो गई लेकिन सीमा ने तो आती ही घर में गलेश शुरू कर दिया वो छूटी छूटी बातों पर लड़ती और उसे देख कर रज्जो का भी बरताव बदल गया एक दिन सीमा सुबह उटने में लेट हो गई और रज्जो ने नाश्ता बना दिया सभी अपने प्टे काम पर चले गए जैसे ही सीमा अपने कमरे से आई तो रज्जो ने कहा तुम साफ सफाई कर लो मैं कपड़े धुने जा रही हूँ जल्दी काम हो जाएगा रज्जो की बात सुनते ही सीमा आग बबुला हो गई और कहने लगी आज मैं उटने में लेट क्या हो गई आप मुझ पर हुकम चलाने लगी मुझसे कोई इस तरह से बात करी है मुझे बिलकुल भी पसंद नहीं है अरी सीमा ये किस तरह की बात कर रही है तुम मुझसे मैंने कोई हुकम नहीं दिया तुम्हे मैं तो बस काम को जल्दी खत्म करने की बात कर रही हूँ उन दोनों की नोग जूख सुनकर सरस्वती बाहरा आजाती है और दोनों को समझाती है शाम को सब एक साथ खाना खाने लगे लेकिन खाने के बाद जब सब अपने कमरे में चले जाते हैं और खाने की टेबल पर थाली यूँ ही छोड़ देते हैं सरस्वति को ये देख कर बहुत गुस्सा आता है वो दोनों बहुँओं को बुला कर कहती है तुम सब खाना खाकर चले गए अब ये बरतन कौन उठा कर रखेगा मेरे लिए छोड़ कर गई हो सारा काम तुम दोनों को शर्म नहीं आती अब दोनों बहुँए एक दुसरे को उपर बाद टालते हुए फिर लड़ने लगी ये देख सरस्वती परिशान हो गई उसने दोनों को डाटा और उन्हें अपने कमरे में भीज दिया सरस्वती ने चूठे बरतन धोए कुछ दिन इसी तरह चलता रहा अब दोनों सास की नजरों में एक दुसरे को गिराने में लग गई माजी जब भावी फोन पर बात कर रही थी न तो कह रही थी मैं अपने पाएं की चली जाओंगी तो देखते हैं कि कौन काम करता है और ये हम सब की बुराई कर रही थी वो बहू किसे की बाद चुपके से सुनना गलत है न तुम आज के बाद आयसा मत करना अब तुम जाओ मैं रज्जो को समझा दूगी सरस्वती ने रज्जो से बात करके उससे समझा दिया लेकिन रज्जो को अपनी देवरानी पर बहुत गुसा आया अब वो भी सीमा की चुगली अपनी सास से करने लगी अगले दिन रज्जो अपनी सास की कमरे में जाती है और कहती है मैंने सीमा को बात करते सुना था वो देवर जिसे कह रही थी कि अगर हम लोग अलग कहीं रहे तो हम ज्यादा खुश रहेंगे रोज-रोज की लडाईयों से भी बचेंगे सरस्वती को इस बात पर गुसा तो बहुत आया लेकिन उसनी कुछ कहा नहीं जब दोनों बहूं को लगा कि सरस्वती उनकी बातों में नहीं आने वाली तो उन्होंने रिष्टेदारों और पडोसियों से एक दुसरे की चुगली करना शुरू कर दिया जब सरस्वती को ये बात पता चली तो उसने इनकी लड़ाई को शांत करने का उपाई निकाला रज्जो, सीमा, यहां आऊ दोनो दोनों अपनी सास के पास आती है कल मैं घर में हवन करवा रही हूँ तुम पडोसियों रिष्टेदारों को आने के लिए कैदो और हवन के सारी तैयारी कर लो हवन का दिना आ गया पंडित जी रामायन का पाठ करने लगे माता सिता से महान कोई पत्नी नहीं उन्होंने अपने पती के लिए सारे राजपाठ सुख सुविधाय त्याग दी अगर कोई पत्नी अपने पती को परिवार से अलग होने को कहती है तो वो पाप की भागिदार होती है और बेटों को भी मा से अलग नहीं होना चाहिए सीमा पंडे जी की बाद बहुत ध्यान से सुन रही थी और उनकी हां में हां मिला रही थी ऐसे ही रामायन का पाठ अंतिम सीमा पर आ गया जिसमें विभिशन के बारे में बताया गया था अगर विभिशन अपने भाई का भेद न देता तो रावण का विनाश ना मुम्किन था पूजा खत्म होते ही सीमा बोल पड़ी तब ही तो मैं कहती हूँ परिवार में आप सी प्रेम होना बहुत जरूरी है लेकिन मेरी सुनता कौन है इस घर में हम आप सी प्रेम की बात कौन कर रहा है जिसने घर में आती ही लड़ाया शुरू करवा दी दोनों में फिर से नोग जोग शुरू हो गई सरस्वती दोनों को चुप कर आते हुए बोली अरे चुप हो जाओ तुम दोनों पड़ोसी क्या कहेंगे साब सुन रहा है तुमारी बात है तब ही उनमें से एक पड़ोसन बोलती है सरस्वती बहें क्यूं चुप करवा रही है वो अपनी बहो को हमें तो इनके बारे में सब कुछ पता है ये दोनों हमारे घर आकर एक दुसरे की चुगली करती है तुमारे घर की हर चोटी से चोटी चीज पता है हमें अंटी जी हमने अपना समझ के आपको कुछ बता दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि आप सब के सामने हमारी सास से हमारी शिकायत करेंगी आप तो सबसे बड़ी चुगल गोर हो सीमा की बात सुनकर सभी पड़ोसन उन्हें बुरा भला कहने लगी उनकी बाते सुनकर दोनों बहुए सब की सामने बहुत शर्मिन्दा हुई जब सब उनकी घर चले गए तो सरस्वती ने अपनी बहुँँ से कहा अब तुम दोनों को तो बहुत खुशी होगी कि सारे महले की आरते हमारे ही घर में खड़ी होकर हमें ही सुना कर चली गई हमें काफी साल हो गए यहां रहते हुए लेकिन आज तक किसी में भी इतनी हिम्मत नहीं थी कि हमसे उची आवाज में भी बोल पाए लेकिन आज तुम दोनों के वज़ा से यह सब हमारी बुराई कर रहे है तुम दोनों ने यह सब अच्छा नहीं किया सीमा तुम्हारे इस घर में आने से पहले हम सब बहुत प्यार से रहते थे लेकिन यह सब लड़ाया तुम्हारे आने की बात शुरू हुई है आज के बाद तुमने घर में किसी से भी जगड़ा किया तो मैं तुम्ही तुम्हारे माई के चोड़ाओंगा समझी तुम यह बात सुनकर सीमा रोने लगी और सबसे माफी माँगने लगी पंडी जी भी यह सब देख रहे थे उन्होंने सब कुछ शान्द करवाया कृपया आप सबी शान्द हो जाएए गुस्से से तो बात और बिगड़ जाएगी अगर आप दोनों बहुएं मिलकर रहती घर की बात घर में रखती ही तो कोई आप से कुछ कहने की हिम्मत नहीं करता आज आपको इस बात का एसास तो हो ही गया होगा और अथी तो होती है जो मकान को घर बनाती है अब बे कुछ नहीं बिगड़ा आप दोनों प्यार से रहो आपके पड़ोसी और रिष्टेदार अपने आप चुप हो जाएंगे पंडी जी के बात दोनों बहुएं की समझ में आगी अब दोनों प्यार से रहने लगी इसी तरह समय बीट गया अब पड़ोस की ओरते उनके प्यार की मिसाले देने लगी